दोस्तों, आज मैं आपको फिर एक कंप्लेंट पे लेकर के चलता हूँ dish tv के। तो dish tv में सेट टॉप बॉक्स में प्रॉब्लम आ रही है। अब ये नहीं पता कि डिश के सिग्नल से प्रॉब्लम है या क्या दिक्कत है। कस्टमर को एरर भी कंफर्म नहीं हो पा रहा है कि उस पर कुछ लिखा आ रहा है नहीं आ रहा है, बता भी नहीं पा रहे हैं। तो उन्होंने वो डायरेक्टली बोला कि आ करके एक बारी टीवी चेक कर लो, जो अमाउंट होगा वो दे देंगे। तो गाइस, इसमें आप अपना टीवी भी ठीक कर पाएंगे। अगर ऐसा कोई एरर आपके टीवी पर भी आ रहा होगा तो आप अपना टीवी खुद से ठीक कर पाएंगे बिना किसी टेक्नीशियन को बुलाए। तो चलिए हम फटाफट से पहुंचते हैं कस्टमर के घर पे और वहां पर सबसे पहले हम दिखाएंगे आपको सेट टॉप बॉक्स और टीवी, उसमें क्या एरर आ रहा है, उसको कैसे ठीक करना है। तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और आपको लेकर के चलते हैं डायरेक्ट कस्टमर के घर पे। ठीक है जी दोस्तों, आ चुके हैं कस्टमर के घर पे और यहाँ पर आप देख रहे हैं टीवी पर जो एरर है 303 channel scan error, और इस पर अगर ओके करेंगे तब भी आपका जो टीवी है वो नहीं चलेगा। ठीक है जी, तो ऐसे प्रॉब्लम को मैंने बहुत बहुत बारी वीडियो बनाकर भी आपको दिखाया। और ये सेट टॉप बॉक्स आप देख रहे हैं 7000 मॉडल है और इसमें आप केबल वगैरह देख रहे हैं कितनी सारी केबल लगा रखी है। इसमें यह है कि इनका जो टीवी में स्पीकर नहीं है तो स्पीकर भी इसी से अटैच कर रखा है, एचडीएमआई से किया है, वो मॉनिटर चल रहा है इनका। बाकी इसमें यूएसबी से ये लोग इसको पावर दे रहे हैं और ए बी आउट से इसमें साउंड दे रहे हैं। ठीक है जी, जे बी एल का जो लगा रखा है ये साउंड बॉक्स है और ये जो मॉनिटर है इसमें जो है आवाज़ नहीं होती है। तो अगर आपके टीवी में कभी भी आवाज़ ना आए या साउंड ख़राब हो जाए तो इस तरीके से आप लगा सकते हैं। अब इसमें मैं इसमें एडवांस सेटिंग खोल रहा हूँ। तो एडवांस सेटिंग खोलने के लिए इसमें जो रिमोट का मेन्यू बटन है उसको मैंने होल्ड करके रखा है और होल्ड करके रखने के बाद में आप यहाँ पर देख रहे हैं, यहाँ पर देख सकते हैं क्या सेटिंग्स में गड़बड़ी है। S C S eight I F I F हो रखा है, तो इसको S C S eight I F I F नहीं होना चाहिए, ना ही एस टी टू होना चाहिए। एस टी टू होता है साउथ के लोगों के लिए, ठीक है जी, हमेशा ध्यान में रखना है, अगर आप साउथ के हैं तो होना चाहिए। S T two I F I F नहीं होना चाहिए, ठीक है जी, लेकिन एस टी टू करके आप एक बार देख सकते हैं। S C S eight north वालों के लिए, तो नॉर्थ पे यहाँ पर मैंने क्लिक कर दिया एस सी एस एट पे, और आपने कोई भी सेटिंग्स नहीं छेड़नी है, बाकी सेटिंग मैच भी कर लेनी है। जो यहाँ पर एक चीज़ होती है बॉक्स के मॉडल के हिसाब से एस आई मतलब डी आई एस सी पे जो होता है सिंडिकेट जो ऐसे कुछ लिखा है वो नहीं छेड़ना आपने। बाकी पहली बात तो कुछ करना ही नहीं है आपने, वहाँ पर जब आप सेटिंग कर लेते हैं तो ऑटोमेटिक सेट हो जाता है। यहाँ पर देख रहे हैं ग्रीन आ चुका है, इसका मतलब सिग्नल आ चुका है। इनके डिश से कोई भी दिक्कत नहीं थी, जो दिक्कत थी सेटिंग्स से प्रॉब्लम थी। ऐसे बहुत सारे लोग अपने सेटिंग्स से प्रॉब्लम होने के बाद में क्या करते हैं, वो छतरी को हिला देते हैं। तो आपने कभी भी छतरी से पंगे नहीं लेने, आपने कनेक्टर को खोल के एक बार को लगा सकते हैं। बाकी हाँ, यहाँ पर इनका जो टीवी है वगैरह सब कुछ चल गया है और साउंड इस वाले बॉक्स से आ रहा है और बहुत ही बढ़िया साउंड है, ऐसा नहीं है कि छोटा मोटा साउंड है, छोटा सा साउंड बॉक्स है। और इनने इस सेट टॉप बॉक्स से कनेक्ट कर लिया है इस साउंड बॉक्स को। इसको पावर चाहिए होती है तो यूएसबी से इसको पावर दे दी है। यूएसबी पॉइंट जो कि अपना रिकॉर्डिंग करने के लिए जैक होता है, इससे इन्होंने पावर दे दी है। और ए बी आउट की जो छोटी केबल पतली केबल देख रहे हैं, इससे इसका ऑडियो इसमें जा रहा है। तो इस तरीके से इन्होंने ऑडियो कनेक्ट कर रखा है।
दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, दोस्त यार में शेयर करना। अगर आप ये वीडियो देख करके अगर ऐसा कोई एरर आता है तो आप ठीक कर पाएंगे। मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। इससे ये होगा फ्यूचर में अगर ऐसी कोई प्रॉब्लम आती है तो आप मेरे चैनल पे वीडियो देखने के बाद में अपनी जो प्रॉब्लम है सॉल्व कर पाएंगे हंड्रेड परसेंट और आप पैसे बचा पाएंगे अपने जो दो सौ रुपये लगने वाले होते हैं। और जो दो सौ रुपये जैसे बच जाते हैं आपके, ऐसा होता है कस्टमर केयर से टेक्नीशियन आता है दो सौ तो लेता ही लेता है, बाकी अदर पार्ट भी ख़राब बता देता है, तो आपको पाँच सौ छः सौ रुपये तक भी पे करने पड़ सकते हैं। तो वैसे वीडियो अच्छा लगे लाइक करना, दोस्त यार में शेयर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक पे, तब तक के लिए thank you.